Hello friends, myself Sujata Goyal. इस वीडियो में मैं आपसे कोरोना वायरस के बारे में इम्पॉर्टेंट जानकारी शेयर करूंगी। कोरोना वायरस एक वायरस फैमिली है। ये नोवल कोरोना वायरस, नया वायरस जो कि 2019 में आया। WHO ने इसको Covid-19 का नाम दिया है। कोरोना वायरस की एक बहुत बड़ी एबिलिटी ये है कि ये एक इंसान से दूसरे इंसान तक बहुत जल्दी फैल सकता है। कोरोना के लक्षण जैसे आम फ्लू या कॉमन कोल्ड के लक्षण हैं वैसे ही हैं, जैसे ज़ुकाम, बुखार, गले में खराश, खांसी, बॉडी वीकनेस, बॉडी पेन, यही लक्षण है। लेकिन इन लक्षणों के साथ-साथ अगर ऐसा है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के कांटेक्ट में, क्लोज कांटेक्ट में आए हैं जो कि कोरोना पॉजिटिव है, या फिर आप किसी ऐसे व्यक्ति के कांटेक्ट में आए हैं जिसकी ट्रैवलिंग हिस्ट्री है। Travelling history in the sense कि वो व्यक्ति किसी ऐसी कंट्री से होके आया है जहाँ पे कोरोना का फैलाव ज़्यादा है, जैसे China, Iran, Italy, USA, Spain, South Korea and so on. अब क्लोज कॉन्टैक्ट क्या है? कोरोना वायरस एक ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। जब किसी व्यक्ति को कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो जाती है तो वो वायरस ग्रो करता है और गले में इकट्ठा हो जाता है। जब वो व्यक्ति बिना प्रोटेक्शन के खांसता है तो वो वायरस ड्रॉपलेट के माध्यम से हवा में चला जाता है, जो कि एक या दो मीटर की दूरी पर जा सकता है। अब अगर कोई और व्यक्ति उस एक या दो मीटर के कांटेक्ट में उसके साथ आता है तो सांस के ज़रिए वो जो वायरस है वो उसकी बॉडी में भी एंटर कर सकता है। कोरोना का एक और माध्यम ये है कि जब कोई कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति अपने हाथ को अपनी आंख, नाक पे लगाता है तो वो जो वायरस है उसके हाथ पे चला जाता है और वही हाथ जब से वो जब किसी सरफेस को टच करता है तो सरफेस पे भी वो वायरस चला जाता है। अब कोई और व्यक्ति जब उसी सरफेस को टच करता है तो उस सरफेस के ज़रिए वो वायरस उसके हाथ से हाथ पे चला जाता है। वही हाथ जब वो अपनी आंख, नाक, गले पे लगाता है तो इन, उसे भी इन्फेक्शन होने का डर रहता है। इन दोनों बातों को ध्यान में रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि अगर हमें कोरोना से बचना है तो दो बातों का बड़े अच्छे से ध्यान रखना है। एक तो सोशल डिस्टेंसिंग का, जब भी हम बाहर जाएं तो किसी से हाथ ना मिलाएं और कम से कम उससे दो या तीन मीटर की दूरी बनाए रखिए। वैसे तो आप घर से बाहर ही ना निकले, लेकिन अगर बहुत ज़रूरी काम से आपको घर से निकलना पड़ भी रहा है तो आप मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। और दूसरा ये है कि अपने हाथों को लगातार सैनिटाइज़ करें। हैंड वॉश से तीन चार घंटे के बाद अपने हाथों को अच्छे से धोएं। इसके इन्फेक्शन को कम करने के लिए ज़रूरी है कि अगर किसी को खांसी या ज़ुकाम है तो वो टिश्यू का इस्तेमाल करे और अगर मौके पर टिश्यू ना हो तो अपने बाजू के अंदर खांसी करें। इस महामारी से बचने के लिए भारत सरकार और आयुष मंत्रालय की तरफ से जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं उनको फॉलो कीजिए और अपने परिवार और मित्रों के साथ भी इसको डिस्कस कीजिए। इस महामारी से बचने का मूल मंत्र यही है कि घर पे रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।